नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं 50 की उम्र में दिखना है 30 का तो आज से ही इसे दूध में डालकर पीना शुरू कर दें। कमजोरी आलस हो जाएगा खत्म। प्यारे दोस्तों, हम सब जानते हैं कि दूध हमारे शरीर के लिए सबसे अच्छा पौष्टिक द्रव्य है। आज हम आपको दूध के साथ gond katira के फायदे बताने जा रहे हैं, जिसको आजमाकर आप अपने जीवन में अनेक प्रकार की खुशियों को पा सकते हैं। gond katira एक स्वादहीन, गंधहीन, चिपचिपा और पानी में घुलने वाला प्राकृतिक गोंद है। gond katira का उपयोग गर्मियों में अच्छा रहता है क्योंकि इसमें ठंडक रहती है, जिससे शरीर में ताकत आती है और पेशाब संबंधी बीमारियों के लिए यह दवाई की तरह काम करता है। gond katira शरीर से निकलने वाले खून की रोकथाम को बहुत ही आसानी से करता है। इसके अलावा उल्टी, माइग्रेन, थकान और कमजोरी में ये बहुत ही फायदेमंद है। इसके अलावा सिर के बालों को झड़ने से रोकता है। ये पेड़ से निकलने वाला गोंद है। इसका कांटेदार पेड़ भारत में गर्म पथरीले क्षेत्रों में पाया जाता है। इसकी छाल काटने और टहनियों से जो तरल निकलता है वही जमकर सफ़ेद पीला हो जाता है। यही gond katira कहलाता है। इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन और फोलिक एसिड जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर से जुड़ी कई समस्याओं से भी राहत दिलाने में मदद करते हैं। इसके सेवन से गर्मियों में लू से तो बचा जा सकता है, साथ ही साथ हम कई कई प्रकार के जो रोग होते हैं जिनसे हम बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, उनसे भी निजात पा सकते हैं। गोंद कतीरे का उपयोग कई प्रकार से किया जाता है। प्यारे दोस्तों, इसका उपयोग करके हम गर्मियों में अपने शरीर की गर्मी को तो ख़त्म करते ही हैं, साथ में कई रोग भी दूर होते हैं। गोंद कतीरे का उपयोग कई प्रकार से किया जाता है, जैसे दूध, आइसक्रीम और शरबत आदि में। आइए जानते हैं इसके सेवन से स्वास्थ्य को होने वाले फायदों के बारे में। हाथ पैरों में जलन। अगर हाथ पैरों में जलन की समस्या हो तो दो चम्मच गोंद कतीरे को रात को एक गिलास पानी में भिगो दें। सुबह इसमें शक्कर मिलाकर खाने से राहत मिलती है। एंटी एजिंग। gond katira आपकी त्वचा के लिए बहुत फायदेमंद है और यह आपकी सुंदरता को बढ़ाता है। गोंद कतीरे में एंटी एजिंग गुण होते हैं जो झुर्रियाँ जैसी समस्याओं को दूर करते हैं। कमजोरी और थकान से छुटकारा। हर रोज सुबह आधा गिलास दूध में कतीरा गोंद और मिश्री डालकर पीने से कमजोरी और थकान से छुटकारा प्राप्त होता है। माइग्रेन, थकान, कमजोरी, गर्मी की वजह से चक्कर आना, उल्टी आने को करता है दूर। गोंद कतीरे के सेवन से माइग्रेन, थकान, कमजोरी गर्मी की वजह से जो चक्कर आते हैं, उनको उल्टी आने की जो समस्या होती है, उसमें बहुत ज़्यादा राहत मिलती है। टॉन्सिल, अगर आपको बार बार टॉन्सिल की समस्या होती है तो दो चम्मच गोंद कतीरे में धनिया के पत्तों के रस को मिलाकर रोजाना गले पर लेप करने से यह पूरी तरह ठीक हो जाते हैं। अल्सर, यह मुंह के अल्सर को ठीक करने में भी कारगर सिद्ध होता है। जिन्हें ज़्यादा पसीना आता है करें उपयोग। जिन लोगों को पसीना ज़्यादा आता है उन्हें गोंद कतीरे का सेवन करना चाहिए। 10 से 20 ग्राम gond katira पानी में भिगोकर सुबह शरबत बनाकर पीने से रक्त संबंधी बीमारियों में भी बहुत आराम मिलता है। गोंद कतीरे को मिश्री के साथ पीसकर दो चम्मच कच्चे दूध के साथ सेवन करने से स्त्री रोग जैसे माहवारी, ल्यूकेमिया, मां बनने के बाद की कमजोरी में बहुत ज़्यादा फायदा होता है। प्यारे दोस्तों, कीकर या बबूल का गोंद पौष्टिक होता है। नीम का गोंद रक्त की गति बढ़ाने वाला स्फूर्तिदायक पदार्थ होता है। इसे ईस्ट इंडिया गम भी कहते हैं। इसमें भी नीम के औषधीय गुण प्राप्त हो जाते हैं। पलास के गोंद से आप अपनी हड्डियों को मजबूत कर सकते हैं। पलास का एक से तीन ग्राम गोंद मिश्री युक्त दूध अथवा आंवले के रस के साथ लेने से बल एवं पौरुष में वृद्धि होती है तथा अस्थियां मजबूत बनती है और शरीर पुष्ट होता है। यह गोंद गर्म पानी में घोलकर पीने से दस्त व संग्रहणी में बहुत आराम मिलता है। आम की गोंद स्तंभक एवं रक्त प्रसादक है। इस गोंद को गर्म करके फोड़ों पर लगाने से पीप पककर बह जाती है और आसानी से घाव भर जाता है। आम की गोंद को नींबू के रस में मिलाकर चर्म रोग में अगर आप उपयोग करते हैं लेप के रूप में तो बहुत फायदा होता है।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।